नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका, आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं GK/GS के ट्वेंटी क्वेश्चन प्लस जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को स्किप ना करें। तो चलते हैं, करते हैं क्वेश्चन स्टार्ट। ठीक है दोस्तों, तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ए, दैनिक गति के कारण। ठीक है दोस्तों, दैनिक गति के कारण होते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन रहा, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर भी बताइएगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर कमेंट में जरूर बताएं। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों बताइए दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों बुध। ठीक है दोस्तों, C is the correct answer. हाँ तो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है? तो बताइए दोस्तों, अगुलहास धारा किस सा, सा, महासागर पे बनती है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा हिंद महासागर। ठीक है दोस्तों, हिंद महासागर इसका करेक्ट आंसर होगा बी, ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पृथ्वी का सबसे भीतरी वाला भाग क्रोड किसका बना होता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों डी। ठीक है दोस्तों, लोहा और निकेल से। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मैंगनीज के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, प्रथम देश कौन सा है? तो बताइए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों बी, ऑप्शन बी, रूसी संघ। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नांकित में से कौन देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादन करता है? कौन सा देश सबसे बड़ा उत्पादन करता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा सी। इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों सी। ठीक है दोस्तों, अमेरिका। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये रहा अगला क्वेश्चन, इसमें किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो बताइए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए। ठीक है दोस्तों, ओकास ओसाका। ठीक है दोस्तों, ओसाका करेक्ट आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों सी, बाल गंगाधर तिलक। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अठारह सत्तावन के गदर के समय भारत का जनरल गवर्नर कौन था? तो बताइए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर ए है, लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? तो बताइए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी, आर्य समाज ने। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी कौन सी है? तो बताइए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों वीडियो के कमेंट में जरूर दें। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, इन्वेस्टर प्रोफेशनल फंड किस संस्था ने स्थापित किया था? तो बताइए दोस्तों, किस संस्था ने स्थापित किया था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सेबी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पुंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पतिक स्थान कहाँ स्थित है? तो बताइए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी, केरल कर्नाटक राज्य में स्थित है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो बताइए दोस्तों, किस पर बनाई गई है? इसका करेक्ट आंसर है सी, दामोदर नदी पर। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र एटॉमिक प्लांट कौन सा है? तो बताइए दोस्तों, करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? ए। ठीक है दोस्तों, तारापुर परमाणु षड्यंत्र। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यूनाइटेड किंगडम। ठीक है दोस्तों, यूनाइटेड किंगडम में शामिल है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? इंग्लैंड तथा उत्तरी आयरलैंड। ठीक है दोस्तों, टॉपलैंड तथा वेल्स। तो इसका तो यहाँ दोस्तों डी की जगह में सी है। ठीक है दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर होगा क्या? डी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आगरा शहर को किसने बसाया था? आया था करेक्ट आंसर होगा सिकंदर लोधी। ठीक है दोस्तों, राष्ट्रीय प्रतीक के निचले भाग में उत्कीर्णन शब्द सत्यमेव जयते किस संदर्भ से लिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? सी, मुद्गोपनिषद से। ठीक है दोस्तों, मुद्गोपनिषद से। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, अशोक के शिलालेख की लिपि क्या थी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? Brahui. B B option correct है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बिहू निम्नलिखित में से किस का लोकप्रिय उत्सव है? तो बताइए दोस्तों किसका है? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? असम। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आज में इतना ही। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड कमेंट्स करना ना भूलें। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा ये कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Thank you.